नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, पूरे भारत देश में गवर्नमेंट के द्वारा सभी का UDID card बनाया जा रहा है। इससे आप सभी को बहुत सारा बेनिफिट मिलने वाला है। तो UDID card किन लोग का बनेगा और किस प्रकार से हम अप्लाई कर सकते हैं, जो इस वीडियो में बहुत ही सिंपल तरीका से बतलाने वाले हैं। जो घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से मात्र पाँच मिनट में UDID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं और खुद से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप UDID card बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना होगा। इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है UDID, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। भारत सरकार के ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों, UDID card बनाने से पहले हम इसके बेनिफिट के बारे में जान लेते हैं और किन लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कार्ड बेनिफिट्स, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और इस कार्ड को बनाने से आपको किस प्रकार से बेनिफिट मिलेगा, यहाँ पे देखिए पूरी डिटेल्स में यहाँ पे बताया गया है कि किस प्रकार से आपको लाभ दिया जाएगा और इस कार्ड को किन लोग बना सकते हैं। चलिए वो चीज को सबसे पहले हम क्लियर कर देते हैं। तो दोस्तों, जिसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई भी डिसेबिलिटी है तो वो व्यक्ति जो है कि इस कार्ड को बहुत ही आसान तरीका से अप्लाई कर सकते हैं और कार्ड बनाने के बाद जो है कि बहुत सारा आपको बेनिफिट मिलना शुरू हो जाएगा। और डिसेबिलिटी में कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पे दिख जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है विकलांग व्यक्ति के बारे में, इस पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखिए पूरी डिटेल्स में बताया गया है कि आपके अंदर कौन-कौन सा डिसेबिलिटी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आकर सही तरीके से रीडिंग कर लेना है। तो चलिए इस कार्ड के फायदे के बारे में सबसे पहले हम जान लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बेनिफिट के बारे में बताया गया है पहला स्टेप में कि विकलांग व्यक्ति को दस्तावेज की कई प्रतियां बनाने, बनाए रखने और कई दस्तावेज को ले जाने की आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि कार्ड में सभी आवश्यक विवरण शामिल होंगे जिन्हें एक रीडर की मदद से रिकॉर्ड किया जा सकता है। दूसरा स्टेप में बताया गया है कि आईडी कार्ड भविष्य में विभिन्न लाभों का लाभ उठाने के लिए विकलांगों की पहचान सत्यापन का एकल दस्तावेज होगा। इसी प्रकार से और भी बहुत सारा बेनिफिट आपको इस कार्ड पर मिलने वाला है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि unique disability ID card को हम किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे दिख जाता है रजिस्टर के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार से नीचे चले आना है। तो इस कार्ड को बनाने के लिए आपको चार स्टेप में फॉर्म को फिलअप करना है। पहला स्टेप में जो है कि अपना पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करना है। तो पर्सनल डिटेल्स फिलअप करने के लिए इस प्रकार से नीचे चले आना है। यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल्स को सब कुछ डिटेल्स यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है। जैसे आप फिलअप करते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है नेक्स्ट। जैसे आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो अगला पेज ओपन हो जाता है डिसेबिलिटी डिटेल्स को फिलअप करने के लिए। तो अपना विकलांग के बारे में कुछ डिटेल्स को फिलअप करना है। फिर जैसे आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो तीसरा स्टेप का जो फॉर्म ओपन हो जाता है एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स। तो यहाँ पे आपको जो जो भी काम करते हैं उसके बारे में फिर डिटेल्स आपको यहाँ पे देना होगा। तो ये सब सब कुछ डिटेल्स को फिलअप कर लेना है। फिलअप करने के बाद जैसे फिर आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो अगला स्टेप का फॉर्म ओपन होता है आइडेंटिटी डिटेल्स। यहाँ पे आपको फिर फिलअप करना होगा, आइडेंटिटी डिटेल्स के बारे में कुछ फिलअप करना होगा। सब कुछ डिटेल्स फिलअप करने के बाद फाइनल आपको एक सबमिट का ऑप्शन दिखेगा। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपको एक UDID नंबर मिल जाता है, उसको आपको नोट करके रख लेना है। उसको जो है कि आप उसी के द्वारा स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। उसके बाद फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख जाता है लॉगिन के ऑप्शन, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप नीचे आते हैं तो जो आपको इनरोलमेंट नंबर, UDID नंबर मिला है, यहाँ पे आपको टाइप करना है। डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है, कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना है, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और लॉगिन होने के बाद उस कार्ड का आप यहाँ से स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार का अगर एडिट भी करना हो यानी अपडेट करना हो तो फिर आप यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। तो अगर आपके अंदर किसी भी प्रकार का डिसेबिलिटी है तो इस प्रकार से आप unique disability ID card को बना सकते हैं, जिससे आपको बहुत सारा बेनिफिट मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ गया होगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।